इसलाम रेकम ठीकलास, बुक इसलामयात उन्वान है हमारा कुरान मजीद के हम लोग लीडिंग कर चुके हैं पेज नमबर फिफ्टीन, सफ़ा नमबर पंदरा तोडे वे विल दू दू दा फिलिंग सा ब्लैंक्स हाली जगा पूर करें ठीक है सफ़ा नमबर पंदरा, उन्वान कुरान मजीद आज हम लोग इस टॉपिक की फिलिंग दा ब्लैंक्स करेंगे सबसे पहले लिखावा है कुरान मजीद एक मुकमल डैश है पहले ब्लैंक में आजाएगा जापता-ए-हयात जापता-ए-हयात मतलब जिन्देगी गुजारने का तरीका फर्स्ट ब्लैंक में आएगा जापता-ए-हयात ज्वाद, अलिवा, ज्वाद, और अलिव, ज्वाद, बे, तोई, हे जापता हे ये अलिव, हया, ते, हयाद, जापता, हयाद तरीक है, कुरान मजीद एक मुकमल जापता हयात है, जापता हयात कहते हैं, जिन्दगी गुजारने का तरीका, सेकंड ब्लैक है हमारी, कुरान मजीद अल्ला ताला की डैश किताब है, कुन से किताब है, आहरी किताब, ठीक है, कुरान मजीद अल्ला ताला की आहरी किताब है, अलिफ मद्दा हे रे छोटी आहरी नमबर तीन कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने से डैश नेकियां मिलती है कितनी नेकियां मिलती है? दस नेकियां एक हर्फ पढ़ने से दस नेकियां मिलती है ठीक है? नमबर फूर कुराने पाक पढ़ने से पहले डैश कर लेना चाहिए क्या कर लेना चाहिए वजू कर लेना चाहिए वाओ, जुआद, वाओ वजू, ठीक है कुराने पाक पढ़ने से पहले क्या कर लेना चाहिए वजू कर लेना चाहिए नमबर पांच तिलावत के वर रुख डैश की तरफ होना चाहिए ठीक है जब हम तिलावत करते हैं कुरान पाकी तो हमारा रुख हमारा जो चेहरा है वो किस तरफ होना चाहिए किबले की तरफ होना चाहिए काफ बे लाम हे किबला किबला की तरफ होना चाहिए किस तरफ हम उनकर के नमास परते हैं यानि काबे की दरफ ठीक है नबर सिक्स कुरान मजीद क्यामत तक तमाम इनसानों के लिए डैश और डैश का जरीया है किसका जरीया है हिदायत और रहनुमाई हे दाल अलिवदा हिदा ये ते यद हिदायत रहनुमाई रे अलिव हे रा नून वीम अलिव मा रहनुमा हमजा छोटी ये रहनुमाई ठीक है सिक्स ब्लैंक में दो है पहली में आएगा हिदायत दूसरी में आएगा रहनुमाई दुबाना से हम लोग देखते हैं पहली ब्लैंक कुरान मजीद 1 मुकमल जापते हयात है 2. कुरान मजीद अल्ला ताला की आहरी किताब है 3. कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने से दस नेकियां मिलती है 4. कुरान पाक पढ़ने से पहले वजू कर लेना चाहिए 5. तिलावत के वक्त रुख किबला की तरफ होना चाहिए 6. कुरान मजीद तमाम कियामत तक तमाम इनसानों के लिए हिदायत और रहनुमाई का जरिया है बुक इसलामयात सफ़ा नमबर पंदरा आप लोग अनिये ब्लैंक्स अपनी बुक्स पे लिख पे लेनी है और याद भी कर लेनी है लाफ स्रीक्लास